नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। दोस्तों, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा 2020 या यूँ कहें कि कॉलेज लेक्चरर भर्ती परीक्षा 2020 का जो दोस्तों नोटिफिकेशन आया था वो अपने नवंबर और दिसंबर में आया था, दो बार गार हटा के आया था दोबारा दिसंबर में दोस्तों। अब उसमें दोस्तों जो आपके जनरल स्टडीज़ ऑफ राजस्थान यानी कि राजस्थान का सामान्य अध्ययन जो प्रश्न पत्र है, तृतीय प्रश्न पत्र है जो कि अनिवार्य है चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट से हों, उसमें दोस्तों आपके सिलेबस का एक भाग है जिसमें Contemporary Event से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें दोस्तों तीन छोटे छोटे पार्ट्स और हैं। पहला है major contemporary events and issues of Rajasthan, second है दोस्तों persons and places in news, और तीसरा है दोस्तों स्पोर्ट्स एंड गेम्स, यानी कि जो खेल है और जो खिलाड़ी हैं उनसे भी संबंधित जो है दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो हम दोस्तों इस Video से शुरू कर रहे हैं, यानी कि जो जनवरी 2021 से आप लिखा हुआ देख रहे हैं समसामयिकी खेल से संबंधित, तो दोस्तों इससे हम लोग शुरू करेंगे। और इसमें दोस्तों नवंबर, दिसंबर और जनवरी में जो समसामयिकी घटनाएं हुई, कौन सी स्पोर्ट्स और गेम से संबंधित जो हुई दोस्तों वो क्वेश्चन कवर करेंगे। अगले Video में फरवरी, उसके आगे मार्च, अप्रैल, मई, जून तक हम लोग जाएंगे। उसके बाद दोस्तों जब तक आपके एग्जाम होगा असिस्टेंट प्रोफेसर 2020 का, तब तक का दोस्तों जो current gk होगा, खेल और जो दोस्तों स्पोर्ट्स और गेम्स हैं उनसे संबंधित जो होगा वो सारा दोस्तों इन Video में आपको एडिट मिलेगा। क्योंकि दोस्तों जो गाइड्स होती हैं उसमें या तो ऐसे करंट अफेयर के कोई क्वेश्चन आंसर दिए नहीं होते, और सपोज कई में अगर होते भी हैं तो भी वो जब आप गाइड खरीदते हो और जब वो गाइड पब्लिश हुई होती है, मुद्रित हुई होती है, छपी होती है एक तरीके से सामान्य शब्दों में कहें तो तब तक के ही जो है करंट अफेयर होते हैं, उसके आगे वाले नहीं होते। अगर उससे आगे वाले आप पढ़ना चाहते हैं तो फिर आपको अलग अलग न्यूज़पेपर्स पढ़ने पड़ेंगे, मैगजीन्स, बुक्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं। तो वो सारी पढ़ने की बजाय मैं समझता हूँ आप ऐसे कुछ वीडियोज़ ही देख लें। जो है दोस्तों हर एक महीने का एक Video होगा और उसमें जो है 20 से 25-30 आपके क्वेश्चन होंगे, ज़्यादा कम भी हो सकते हैं, जैसी समसामयिक घटना होगी उसके अनुसार दोस्तों क्वेश्चंस होंगे। तो मैं समझता हूं कि आप सभी जो अभ्यर्थी हैं RPSC Assistant Professor 2020 के, उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। क्योंकि दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण गाइड जो मैंने भी कभी पढ़ी थी और अभी के जो अभ्यर्थी है वो भी पढ़ते हैं, तो उसमें भी आपके जो है Contemporary Event से संबंधित क्वेश्चंस नहीं होते। तो स्पोर्ट्स एंड गेम्स जो है दोस्तों हम कवर करने वाले हैं। तो ये पहला Video है जनवरी 2021, जिसमें नवंबर दिसंबर के भी क्वेश्चन है, क्योंकि भर्ती उस महीने में आई थी और पिछले छः महीने से लगा के एक साल तक के जो दोस्तों करंट अफेयर होते हैं वो महत्वपूर्ण होते हैं किसी भी भर्ती एग्जाम के लिए। तो असिस्टेंट प्रोफेसर 2020 के लिए आपको ये देखना Video. अगर आप रीट की तैयारी कर रहे हैं, एसआई की कर रहे हैं या और भी किसी कंपटीशन एग्जाम की अगर आप कर रहे हैं तो भी आपको ये Video देखना चाहिए मेरे अनुसार, क्योंकि जो करंट अफेयर होते हैं वो किसी भी भर्ती के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, चाहे कोई सी भी हो। रीट में करंट अफेयर का कोई अलग से ऐसा नहीं दिया हुआ विशेषकर, लेकिन फिर भी उसमें ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, दो चार क्वेश्चन कहीं से, और करंट अफेयर तो महत्वपूर्ण है ही। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस Video को। दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि दुबई में आयोजित आईटीएफ जो international tennis federation Al Habtoor महिला डबल्स खिताब जो है अपने नाम करने वाली भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी कौन है? अंकिता रैना, निरुपमा संजीव, शिखा ओबरॉय या फिर रिया भाटिया। तो वो कौन सी महिला टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्होंने दुबई में आयोजित आईटीएफ अल हब टूर महिला डबल्स खिताब अपने नाम किया है? तो वो है दोस्तों अंकिता रैना। अब इनकी पार्टनर कौन थी, जोड़ीदार कौन थी? वो थी कैटरीन गोगोर्जे जो कि जॉर्जिया की थी, अंकिता रैना भारत की। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में संन्यास लेने वाले क्रिकेटर जिनके नाम सबसे युवा विकेट कीपर के रूप में अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण करने का कीर्तिमान है। पदार्पण मतलब दोस्तों डेब्यू और अंतर्राष्ट्रीय मतलब इंटरनेशनल लेवल पे। तो वो कौन है दोस्तों जिन्होंने अभी संन्यास लिया विकेट कीपर के रूप में, उनके नाम ये रिकॉर्ड है इंटरनेशनल में सबसे कम उम्र में डेब्यू करने का। तो दोस्तों कौन है वो? महेंद्र सिंह धोनी, ब्रेंडन मैकुलम, दिनेश कार्तिक या फिर पार्थिव पटेल। तो दोस्तों वो है पार्थिव पटेल। हालांकि कई लोग धोनी भी सोच सकते हैं, लेकिन धोनी को बहुत लेट मौका मिला था, धोनी को इतने कम उम्र में चांस नहीं मिला था। अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण इन्होंने सत्रह वर्ष और एक सौ बावन दिन की उम्र में कर दिया था। विकेट कीपर की मैं बात कर रहा हूँ, खाली अगर हम केवल यूं ही देखें कि चलो अंतर्राष्ट्रीय जो है डेब्यू सबसे कम उम्र में किसका है, तो आगे वो भी उसका भी क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। दोस्तों केंद्र सरकार की हालिया घोषणा के अनुसार संन्यास ले चुके खिलाड़ियों को रोजगार प्रदान करने हेतु एक हज़ार केंद्र प्रारंभ किए जाएंगे, जिन्हें क्या नाम दिया गया है? खेलो इंडिया केंद्र, ओलंपिक इंडिया केंद्र, फिट इंडिया केंद्र या फिर हिट इंडिया केंद्र। तो जो ये एक हज़ार केंद्र प्रारंभ किए गए हैं ताकि जो रिटायर्ड जो खिलाड़ी हैं, प्लेयर्स हैं, उनको रोजगार दिया जा सके, तो वो है दोस्तों जिनको नाम दिया गया वो है खेलो इंडिया केंद्र। अब ये जो दोस्तों खेलो इंडिया कार्यक्रम है ये दो हज़ार अठारह में शुरू किया गया था, जिसमें शहरी खेल अवसंरचना योजना पहली, सेकंड राष्ट्रीय खेल प्रतिभा खोज प्रणाली कार्यक्रम और थर्ड राजीव गांधी खेल अभियान, तीनों को मिला के जो है क्या बनाया गया, खेलो इंडिया कार्यक्रम। और दोस्तों इसमें जो वित्तीय सहायता दी जाती है वो पाँच से आठ लाख रुपए दी जाती है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। फार्मूला टू रेस, एक होती है फार्मूला वन एफ वन जिसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं एफ टू रेस, जीतने वाले प्रथम भारतीय रेसर कौन बने हैं? करुण चंडोक, यश आराध्य, जेहान दारूवाला या फिर नारायण कार्तिकेयन। तो पहले ऐसे रेसर जिन्होंने फार्मूला टू रेस जीती है तो वो है दोस्तों जेहान दारूवाला। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के एक दिवसीय प्रारूप जो वनडे इंटरनेशनल जिसको बोलते हैं उसमें सबसे तेज बारह हज़ार रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो सबसे कम मैचों या सबसे कम पारियों में किसने सबसे जो है दोस्तों सबसे तेज बारह हज़ार रन बनाए? Kane Williamson, Steve Smith, Babar Azam या फिर विराट कोहली। तो वो क्रिकेटर दोस्तों none other than king Kohli, आप कह सकते हो विराट कोहली। कोहली द्वारा ये कीर्तिमान जो है वो दो सौ बयालीस पारियों में हासिल किया गया। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल द्वारा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण करने हेतु न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई या तय की गई है? चौदह वर्ष, पंद्रह वर्ष, सोलह वर्ष या फिर सत्रह वर्ष। तो दोस्तों पंद्रह वर्ष जो है निर्धारित की गई है, उससे कम एज में अब डेब्यू नहीं हो सकता। हालांकि जो रिकॉर्ड जैसे मैंने बताया था पार्थिव पटेल का विकेट कीपर के रूप में सबसे युवा जो है कम उम्र में विकेट कीपर के रूप में जो है अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण करने का रिकॉर्ड। तो अब दोस्तों देख लीजिए सबसे कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण क्रिकेटर के रूप में, न कि किसी स्पेसिफिक कैटेगरी के बॉलर, बैट्समैन, विकेट कीपर। तो वो है दोस्तों आज तक के क्रिकेट इतिहास में सबसे कम आयु में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट पदार्पण करने का कीर्तिमान जो है वो पाकिस्तान के खिलाड़ी हसन रजा के नाम है, जिन्होंने खाली चौदह वर्ष और दो सौ सत्ताईस दिन में ही डेब्यू कर दिया था। और अपने इंडिया की तरफ से दोस्तों हैं सचिन तेंदुलकर, जिन्होंने 16 वर्ष 205 दिन में जो है डेब्यू कर दिया था। और शायद इसी कारण इनके नाम इतने सारे रिकॉर्ड्स हैं, सौ शतक वगैरह हैं दोस्तों, 200 टेस्ट मैच खेलने का भी रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में आयोजित ओपन टेनिस टूर्नामेंट का खिताब आंद्रे रूबलेव ने अपने नाम किया, वो किस देश के टेनिस खिलाड़ी? तो आंद्रे रूबलेव दोस्तों नाम याद रखिएगा, रूस, क्रोएशिया, फ्रांस या फिर ब्राज़ील। तो आंद्रे रूबलेव जो दोस्तों हैं वो अपने रूस के खिलाड़ी हैं जिन्होंने ये खिताब जीता। अब उसमें युगल खिताब भी हुआ, जो युगल मतलब जोड़ी में जो खेलते हैं, तो वो युगल खिताब जो है वो किसने जीता? जुरुगेन मेल्जर जो कि ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया के दोस्तों रहने वाले हैं, और एडवर्ड रोजर वेसेलिन जो कि फ्रांस के खिलाड़ी, इन दोनों ने मिलकर जीता। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। डेनमार्क के ओडेंसे में आयोजित ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला वर्ग का एकल खिताब जापान की किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने अपने नाम किया? तो डेनमार्क में दोस्तों ये आयोजित हुआ बैडमिंटन टूर्नामेंट और महिला वर्ग का एकल का खिताब जो जापान की खिलाड़ी नाम किया वो कौन है? Nozomi Okuhara, Carolina Marin, Matsumoto Maya या फिर नगाहारा वकाना। तो दोस्तों वो है नोजोमी ओकुहारा जिन्होंने अपने नाम किया। पुरुष एकल का खिताब जो जीता वो है एंडर्स एंटोनसेन जो कि डेनमार्क के खिलाड़ी हैं, और पुरुष युगल का खिताब जिन्होंने जीता वो है मार्क्स एलिस और क्रिस लैंग्रीज, दोनों इंग्लैंड के प्लेयर्स हैं। और महिला युगल का खिताब फुकुशिमा युकी और हिरोता दोनों जो हैं जापान की हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों बढ़ते हैं। पुर्तगाल में आयोजित फार्मूला वन रेस को जीतकर अपने करियर की बानवीं विजय जो है हासिल करते हुए कीर्तिमान स्थापित करने वाले रेसर लुइस हैमिल्टन जो है वो किस देश के निवासी हैं? दोस्तों लुइस हैमिल्टन बहुत फेमस नाम है। एक और फेमस नाम मैं आपको आगे बताऊंगा जो एफ वन रेस में आपने बार बार सुना होगा। पुर्तगाल, ब्रिटेन, स्पेन या फिर जर्मनी। तो दोस्तों जो लुइस हैमिल्टन है वो ब्रिटेन के रेसर हैं। इससे पहले सबसे अधिक रेस जीतने का जो रिकॉर्ड था वो दोस्तों माइकल शुमाकर शुमाकर के नाम था, जिन्होंने इक्यानवे जीत जो है वो दर्ज की थी माइकल शुमाकर ने 91, और अब हो गई 92 किसके नाम? लुइस हैमिल्टन के नाम, जो कि खिलाड़ी हैं, माफ़ कीजिएगा रेसर है ब्रिटेन के दोस्तों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। एंटवर्प जो कि बेल्जियम आया हुआ है में संपन्न ATP European open tennis tournament में एकल खिताब अपने नाम करने वाले उगो हम्बर्ट जो है वो किस देश के निवासी हैं? फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया या फिर अर्जेंटीना। तो उगो हम्बर्ट जो है दोस्तों वो फ्रांस के खिलाड़ी हैं और उन्होंने ये खिताब अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एंटवर्प बेल्जियम में संपन्न ATP European open tennis tournament में भारत के रोहन बोपन्ना और नीदरलैंड्स के मातवे मिडिल कूप की जोड़ी को हराकर युगल खिताब अपने नाम करने वाले जॉन पियर्स और माइकल वीनस की जोड़ी किस देश की है दोस्तों? तो ये क्वेश्चन थोड़ा मैंने घुमा के आपके लिए बनाया है। तो भारत के जो खिलाड़ी टेनिस प्लेयर हैं रोहन बोपन्ना और नीदरलैंड्स के मातवे मिडिल कूप, इनकी जोड़ी को हराया किसने हराया है? जॉन पियर्स और माइकल वीनस। अब प्रश्न ये है कि वो किस देश के जो है खिलाड़ी हैं, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, ब्रिटेन या फिर स्पेन? तो दोस्तों वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं जिन्होंने इनको हराया है।
अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। इटली की इमोला में आयोजित Emilia Romagna Grand Prix F one race जीतने वाले रेसर कौन है? Michael Schumacher, Jehan Daruvala, Lewis Hamilton या फिर वॉल्टेरी बोटास। तो दोस्तों वो है वंस अगेन लुइस हैमिल्टन। तो काफ़ी फेमस नाम है, आप याद रखिएगा थोड़ा एफ वन रेस से संबंधित। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। पेरिस में खेले गए पेरिस मास्टर्स टेनिस टूर्नामेंट में एकल खिताब जीतने वाले डैनियल मेदवेदेव किस देश के निवासी हैं? तो पेरिस में खेला गया पेरिस मास्टर्स टेनिस टूर्नामेंट, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। उसमें एकल खिताब जीतने वाले डैनियल मेदवेदेव जो है वो किस देश के निवासी हैं, खिलाड़ी हैं? फ्रांस, जर्मनी, रूस या कनाडा। तो दोस्तों वो है रूस के निवासी जिन्होंने ये खिताब अपने नाम किया, मेदवेदेव उनका नाम है। युगल खिताब किसने जीता उसमें? फेलिक्स ऑगर जो कि कनाडा के और ह्यूबर्ट हुरका जो कि पोलैंड के, उन्होंने युगल खिताब जीता। और एकल खिताब किसने जीता? एकल खिताब जीता डैनियल मेदवेदेव, कहाँ के निवासी? रूस के निवासी। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। महिलाओं के आईपीएल के रूप में प्रसिद्ध भारतीय टी ट्वेंटी चैलेंज टूर्नामेंट के तृतीय संस्करण 2020 जो है जिसमें हुआ था दोस्तों की विजेता टीम कौन सी है? IPL tail blazers, IPL Supernovas, IPL velocity या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों वो जो टीम थी जिन्होंने ये जो है टूर्नामेंट जीता वो है आईपीएल टेल ब्लेजर्स, जैसे मुंबई इंडियंस ने जीता था ओरिजिनल जो आईपीएल है पुरुषों वाला वो, और महिलाओं वाला जो आईपीएल है वो किसने जीता? IPL tail blazers. इसका नाम थोड़ा अलग है दोस्तों, टी ट्वेंटी चैलेंज टूर्नामेंट, ये आईपीएल नहीं है, महिलाओं का आईपीएल है टी ट्वेंटी चैलेंज टूर्नामेंट। और दोस्तों इसकी जो कप्तान है वो स्मृति मंधाना और रोहित शर्मा जो कप्तान है मुंबई इंडियंस के, तो ये आप याद रखिएगा थोड़ा सा। पांच बार आईपीएल जीतने का कीर्तिमान अपने नाम करने वाली मुंबई इंडियंस ने यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, संयुक्त अरब अमीरात में खेले गए आईपीएल 2020 के फाइनल में किस टीम को मात दी थी? अब क्योंकि मुंबई इंडियंस ने फाइनल जीता तो वो तो सबको पता है, लेकिन किस टीम को हरा के जीता वो बहुत कम लोगों को पता होता है। Royal Challenger Bengaluru, Sunriser Hyderabad, Delhi Capitals या फिर चेन्नई सुपर किंग्स। तो दोस्तों वो दिल्ली कैपिटल्स को हरा के उन्होंने खिताब अपने नाम किया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, इसका उत्तर आप बिल्कुल याद रखिएगा। ज्ञानेंद्रो नेगोबम, जय शाह, सौरव गांगुली या फिर मोहम्मद मुश्ताक अहमद। तो हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष जो चुने गए दोस्तों वो है ज्ञानेंद्रो निगोबम। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। टी ट्वेंटी क्रिकेट के समस्त प्रारूपों में कुल जमा हजार छक्के जड़ने वाले जो बैट्समैन हैं या जो विश्व कीर्तिमान स्थापित करने वाले जो बैट्समैन हैं वो कौन है? विराट कोहली, क्रिस गेल, रोहित शर्मा या फिर ब्रेंडन मैकुलम। तो दोस्तों वो है क्रिस गेल, जिन्होंने एक हज़ार जो है छक्के जड़े अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू सारे जो टी ट्वेंटी होते हैं टूर्नामेंट उनको मिला के। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। भारत की किस महिला पहलवान द्वारा लगातार तीसरी बार एमएमए चैंपियनशिप जो मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स है दोस्तों उसको एमएमए बोलते हैं, उसका खिताब अपने नाम किया वो कौन है? साक्षी मलिक, बबीता कुमारी, रितु फोगाट या फिर विनेश फोगाट। तो एमएमए चैंपियनशिप लगातार तीसरी बार जीतने वाली जो महिला पहलवान है वो है दोस्तों रितु फोगाट। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। फ्रांस में खेली गई अलेक्सिस वेस्टाइन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट जो है उसमें भारतीय मुक्केबाजों अमित पंघाल, संजीत और आशीष कुमार ने कौन से पदक अपने नाम किए? तो तीनों ने एक पदक जीता है, मतलब तीनों ने तीन पदक जीते हैं, बट वो सारे एक ही कैटेगरी, तीन तरह के होते हैं, स्वर्ण पदक, रजत पदक और कांस्य पदक। तो कौन सा जीता है अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट में, स्वर्ण पदक, रजत पदक या कांस्य पदक? तो दोस्तों वो जीता तीनों ने स्वर्ण पदक, जिसमें सबसे पहले अमित पंघाल जिन्होंने बावन के जी जो वर्ग है उसमें जीता है स्वर्ण पदक, फिर संजीत ने इक्यानवे के जी वर्ग और आशीष कुमार ने पिचहत्तर के जी वर्ग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में आईपीएल में लगातार दो शतक लगाने वाले प्रथम बल्लेबाज कौन बने? ये तो बहुत सारे ऑल ओवर शतक बने, बट लगातार दो शतक वो भी आईपीएल में किसने लगाए हैं? सुरेश रैना, विराट कोहली, शिखर धवन या फिर रोहित शर्मा। तो दोस्तों वो है शिखर धवन जिन्होंने लगातार दो शतक जमाए हैं। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन थे जनवरी के। अब इसमें कुछ क्वेश्चन बच भी गए जो फरवरी में ऐड कर दूंगा, उसमें फिर जनवरी के क्वेश्चन होंगे और फरवरी में होंगे। तो जो दोस्तों जिस महीने का जो करंट अफेयर होता है उसमें उस महीने के तो क्वेश्चन होते ही होते हैं, पिछले एक डेढ़ दो महीने के भी क्वेश्चन होते हैं। तो ऑल ओवर जो नवंबर है उससे लगा के दोस्तों जब तक एग्जाम होगा तब तक के लिए मैं ये क्वेश्चंस आपको अवेलेबल कराता रहूँगा, तो आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। क्योंकि बाकी सारे जो दोस्तों टॉपिक्स हैं वो आप अलग अलग जगह से कवर कर लेते हो, गाइड से, बुक से कर लेते हो, बट ये करंट अफेयर वाले और विशेषकर ये जो खेल वाले हैं दोस्तों, इस पर बहुत ज़्यादा वीडियोज़ भी अवेलेबल नहीं हैं और जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, जो बड़े बड़े टीचर्स हैं, वो इस पर इतना ध्यान भी नहीं देते, इसको बहुत कम महत्व देते हैं। तो बिल्कुल इसमें इस Video से आपको हेल्प हो जाएगी। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आएगी अपने एग्ज़ाम डेट से संबंधित, असिस्टेंट प्रोफेसर से संबंधित, तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।